हलो आप सबका मेरे चैनल इस प्रीडिंग लाग्यान में स्वागत और अबनन दने मैं आज आपको एक प्राब्लम जो यूपी जे उन्हेस सतानबे में पूछी गई थी को पूछ रही अगर आपको इसका उत्तर पता है तो इन्बाक्स में जा कर टाइप करें और नहीं पता है तो मेरे पूरी वीडियो बाच कर लिजए का खा को जहाज डूबने के पस्चात समुद में तैते वे एक तक्त को पकड़ा जो की इत्ता बड़ा नहीं था कि दोनों का बोज उठा सके का ने खा को धक्का दे दिया यहाँ पे जो खा है वो डूब गया यहाँ पे का ने कौन सा अपराद कारी किया है आए देखे उत्तर का ने कोई अपराद कारी नहीं किया है काको धराइक्यासी में अंतनी सिधान्त का लाम मिलता है जिसे आसकता का सिधान्त भी कहते हैं उसका लाम मिलता है काको इसलिए उसने कोई अपराद नहीं किया मानों बद जो परिस्तियों में नियानुमत हो सकती है आसकता जो की ब्यक्तिगत प्रकित की है आवसकता है जो कि लोक नई और सुरच्छा से संब्ढ़ दीत है पुरोपत वह आवसकता है जो किसी व्यक्ति को आत्मरच्छा या संगरच्छा के लिए बादि करती है का आत्मरच्छा के अधिकार का प्रयोग किया था क्योंकि लकडी के कमजोर तक्त परसवार होने काक़ और दोनों का पारस पर इकिन्तु निर्दोस प्रयत्न ऐसा था जो दोनों व्याक्ति एक दूसरे के लिए खतरनाग बन सकते थे ऐसी अत्यंत अपवादिक परिस्तितों में अपरादिक मानवध को नियानिमत माना जाता है अता कोने कोई अपराद नहीं किया जो धराई क्यासी है उसका बचाओ मिलता है और यह माना जाता है कि उसने कोई भी अपराद नहीं किया है क्योंकि ऐसी आवसकता थी कि वह अपनी जान को बचाने के लिए किसी दूसरे ब्यक्ति की जान को संकट में डाल सकता था और आवसकता कि सिधान के अंतरगत तो उसकी ब्यक्तियत आवसकता थी अपनी जान को बचाना अगर उसने क्या किया कि तक तो इतना बड़ा भी नहीं था कि दोनों का भार उठा सके और का ने अगर खा को धका दे दिया यहाँ पर जो का है वो जो है खा कि मृत के लिए कोई भी दाई नहीं होगा उसे आउसत्ता का सिधान्त का लाब मिल गया और उसने कोई अपराद नहीं किया है धारह एकाशी का संग्रचड उसे प्राक्त होगा इस तरह मैंने आपको प्राबलम बताई प्राबलम का सलोसन बताई ऐसी हची ची प्राबलम के दिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए लाइक और कमेंट करिए ठीक है धन्यवाद थैंक्यू